वो वर्ड था S H O U L D. I was in eighth standard. अगर आज आप किसी तीसरी के बच्चे से पूछे कि S H O U L D क्या होता है तो वो फटाक से बता देगा शुड, लेकिन मैंने उसको शुल्ड पढ़ दिया। तो टीचर ने उस पर मेरे को गुस्सा आ गया, तेरे को इतना नहीं पता, तू पढ़ता नहीं है, कैसे आ गया इस क्लास तक। तो मुझे यहाँ से समझ में आया कि टीचर्स को ऐसा नहीं होना चाहिए। और उस टाइम मेरे मन में आया कि मुझे कैसा टीचर होना चाहिए। तो मैंने दो कैरेक्टर्स को मिक्स किया, जिसमें मैं है ना कभी खुजली भाई बन जाता हूँ और कभी पुत्र जी मैं डैडी जी बन जाता हूँ,
और कभी भैया हम है ना बड़े ही अंदाज में, फनी अंदाज में मियाँ सुल्तानी बन जाते हैं।
अब लोगों को इसमें कंफ्यूजन रहती है कि आई कहाँ पे आना है, ई ए है या आई ई है या कैसे है। तो अब मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताऊंगा स्पेलिंग के लिए, जिसको करने के बाद, जिसको फॉलो करने के बाद आपको स्पेलिंग आसान लगने लगेंगे। आप सबको है ना खुजली भाई का बोले तो सलाम। हेलो एवरीवन, आज की टॉक बाकी टॉक से थोड़ी सी अलग होगी क्योंकि आज मैं आपको हंसते खेलते एंटरटेन करते हुए अपने बिल्कुल बिंदास फनी पटाखा स्टाइल में इंग्लिश के कुछ ऐसे टिप्स और पॉइंट्स बताऊंगा जिससे आपको अंग्रेज़ी आसान बल्कि और ज़्यादा आसान लगने लगेगी। लेकिन उससे पहले मैं आपको अपने बारे में एक छोटा सा इत्तू सा इंट्रोडक्शन देना चाहूँगा। मेरा नाम गौरव है and I am known as Gaurav Motivegroom on social media. आपने इंस्टाग्राम चलाते हुए कई बारी मेरे फ़नी अंदाज में इंग्लिश टिप्स देते हुए मेरे वीडियोस देखे होंगे, जिसमें मैं है ना कभी खुजली भाई बन जाता हूँ और कभी पुत्र जी मैं डैडी जी बन जाता हूँ,
और कभी भैया हम है ना बड़े ही अंदाज में, फनी अंदाज में मियाँ सुल्तानी बन जाते हैं।
और ये सब करने में मुझे बहुत मज़ा आता है। डिफरेंट डिफरेंट करैक्टर्स प्ले करके मैं अंग्रेज़ी सिखाता हूँ। इसमें सिर्फ मुझे ही मज़ा नहीं आता बल्कि देखने वाले को भी मज़े के साथ सीखने को भी बहुत कुछ मिलता है और सीखना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। एक ऐसी शिक्षा, एजुकेशन, जिसमें एंटरटेनमेंट भी हो, उसे इंग्लिश में एजुटेनमेंट कहा जाता है, जिसके अंदर एंटरटेनमेंट और एजुकेशन दोनों चीज़ें हो। तो मेरी वीडियोस और मेरा स्टाइल एजुटेनमेंट से भरा हुआ है और आज इस स्पीच में भी आप लोगों को एजुटेनमेंट के ज़रिए मैं कुछ टिप्स और कुछ पॉइंट्स शेयर करूंगा। I am born and bred in Delhi और दिल्ली में ही मेरी स्कूलिंग हुई है। मैं एक कॉन्वेंट स्कूल से पढ़ा हुआ हूँ और अभी मेरा एक छोटा मोटा परिवार है। छोटा मोटा परिवार मतलब उस परिवार में मैं हूँ, मेरी एक बेटी है छोटी और एक बीवी है, एक ही बीवी है, तो इसलिए छोटा परिवार, ठीक है। तो यही मेरा तरीका है, मैं हंसते खेलते एंटरटेन करते हुए अपनी चीज़ें करता हूँ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है जो हंसते खेलते होनी चाहिए। पहली चीज़ है खाने का काम, खाना बनाने का और खाने का काम, और दूसरी चीज़ है सीखना और सिखाने का काम। तभी ये दोनों चीज़ें फलदायक होती है, यानी फ्रूटफुल होती हैं, इसके रिजल्ट्स फ्रूटफुल होते हैं। आपको मालूम है मैं इतने प्यार से, इतनी मोहब्बत से और बिल्कुल फ़नी अंदाज में डिफरेंट डिफरेंट करैक्टर्स में हंसते हंसाते लेसन्स क्यों पढ़ाता हूँ? इसके पीछे मेरी लाइफ के कुछ बैड एक्सपीरियंसेस हैं जो मैं अब आपके साथ शेयर करने वाला हूँ।
जब मैं एट्थ स्टैंडर्ड में था, लगभग मेरी उम्र थी बारह साल, और मैं अपने स्कूलिंग में हमेशा से बहुत वीक रहा हूँ, बहुत नलायक रहा हूँ, बैक बेंचर था, पीछे छुपता था कि कहीं टीचर्स मेरा नाम लेके मुझे बुला ना लें या फिर कुछ सवाल ना कर दें। हर पीरियड में मुझे मार पड़ती थी, कभी पनिशमेंट मिलती थी, कभी मैं ग्राउंड के चक्कर लगा रहा होता था, कभी लानतें मिलती थी। So it was my daily routine in the school. लोग जनरली सोचते हैं कि कॉन्वेंट स्कूल से पढ़ा हुआ है और दिल्ली बॉर्न एंड ब्रेड है तो इंग्लिश ऑब्वियसली अच्छी होगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये सबके साथ ऐसा हो ये ज़रूरी नहीं है। मेरा स्कूलिंग लाइफ बहुत बेकार रही है। मैं बहुत ज़्यादा बंक ऑफ भी करता था क्योंकि मेरे को पढ़ाई में मन नहीं लगता था, छुट्टियाँ बहुत करता था। इनफैक्ट जब मैं स्कूल में जाता था काफ़ी ऑफ्स के बाद, तो मेरे दोस्तों ने एक डायलॉग्स बनाए हुए थे मेरे लिए कि धन्यवाद हमारे जो गौरव जी पधारे। और जो न्यू टीचर्स होते थे उनको लगता था कि मैं न्यू स्टूडेंट हूँ क्योंकि उन्होंने मुझे पहले देखा ही नहीं होता था। मैं पढ़ाई से बहुत ज़्यादा दिल चुराता था इसलिए क्योंकि मेरे साथ जो बिहेवियर था टीचर्स का वो बहुत ज़्यादा ख़राब था, जो कि टीचर्स का ऐसा बिहेवियर स्टूडेंट के प्रति बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। जब मैं एट्थ स्टैंडर्ड में था तो मेरी उम्र लगभग बारह साल थी। तो हमारे जो इंग्लिश के टीचर थे वो जैसे ही क्लास में आते थे और हमें बोलते थे कि रीडिंग कौन करेगा, तो बच्चे हाथ खड़ा करते थे। जो बच्चे हाथ खड़ा करते थे वो उनको ना बुला के बल्कि उन बच्चों को बुलाते थे रीडिंग के लिए जो हाथ खड़ा नहीं करते थे। और मैं तो बहुत डरता था रीडिंग से। इंग्लिश और मैं इतने करीब थे जितना धरती और आसमान। तो मैं इंग्लिश से बहुत ज़्यादा डरता था, बहुत ज़्यादा घबराता था, इसलिए मैं पीछे छुप के बैठता था और टीचर भी मुझे छुपने देते थे, जो कि ऐसा एक अच्छे टीचर को नहीं करना चाहिए। तो एक बारी मैंने इस डर से बाहर आने का एक तरीका सोचा। मैंने नोट किया कि जो लोग हैंड रेस करते हैं, जो स्टूडेंट्स हैंड रेस करते हैं, टीचर उनको ना बुला के उन स्टूडेंट्स को बुलाते हैं जो हैंड रेस नहीं करते हैं। तो मुझे लगा अगर मैंने हाथ खड़ा कर लिया कि रीडिंग मैं करूँगा तो टीचर ने तो मुझे बुलाना नहीं, तो मैं तो आ गया सेफ जोन में। तो जब नेक्स्ट टाइम टीचर ने बोला कि अब रीडिंग कौन करेगा, तो मैंने बिंदास तरीके से हाथ खड़ा किया कि मैं करूँगा, और मैं भैया वहीं पर फंस गया क्योंकि टीचर ने मेरा नाम ले लिया कि गौरव आ जाओ, और मेरे तोते उड़ गए। तोते उड़ने को इंग्लिश में टू बी टेकन अबैक कहा जाता है। For example I was taken aback, मेरे तोते उड़ गए, मतलब मैं बहुत ज़्यादा घबरा गया। खैर मुझे आना पड़ा, और पहले तो क्योंकि नलायक था तो मुझे यही नहीं पता कि वो किताब में जो मेरे से पहले रीड कर रहा था उसने छोड़ा कहाँ से था। तो पहले तो मैं वो ढूंढ रहा था, मुझे मिला नहीं, तो टीचर ने उस पर मेरे को गुस्सा आ गया, तेरे को इतना नहीं पता, तू पढ़ता नहीं है, कैसे आ गया इस क्लास तक, आठवीं तक कैसे आ गया, तेरे को चौथी में बैठना चाहिए। इस तरह की उन्होंने बातें करी और फिर उन्होंने मुझे वो पॉइंट बताया। फिर मैंने पढ़ना शुरू किया, और जब मैंने रीडिंग शुरू करी तो मैं लटकते फटकते झटकते हुए, बहुत पुअर रीडिंग करते हुए मैंने एक वर्ड को गलत पढ़ दिया, उसको मिस प्रोनाउंस कर दिया। वो वर्ड था S H O U L D. I was in eighth standard. अगर आज आप किसी तीसरी के बच्चे से पूछे कि S H O U L D क्या होता है तो वो फटाक से बता देगा शुड, लेकिन मैंने उसको शुल्ड पढ़ दिया। आठवीं क्लास का बच्चा, कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ने वाला, दिल्ली बॉर्न एंड ब्रेड, लोगों को लगता है कि बहुत अच्छी इंग्लिश इसलिए हो गई, लेकिन ऐसा नहीं है। मैं उस टाइम should को शुल्ड जब मैंने पढ़ दिया तो टीचर गॉट वेरी एंग्री, वो बहुत ज़्यादा कलपने लगी। उन्होंने मेरे से किताब छीनी और टेबल पे पटक के मारी और मुझे बोला कि शुड को शुल्ड बोलता है, कुड को कुल्ड बोलेगा, वुड को वुल्ड बोलेगा, पढ़ता नहीं है, लिखता नहीं है, नलायक है, पता नहीं कैसे आ गया इस क्लास तक, तूने मोची बनना है, तूने भटूरे लगाने हैं, तू और भी उन्होंने बहुत सारी ऐसी बातें बोली जो कि सबके सामने मेरे लिए बहुत इंसल्टिंग था। बच्चे भी हंसने लगे और मुझे बहुत बुरा लगा। और फाइनली उन्होंने कान पकड़ के मुझे क्लास से बाहर निकाल दिया। और मैं क्लास से बाहर खड़ा होकर ये सोच रहा था कि जो वीक स्टूडेंट्स होते हैं उनको तो बल्कि एक्स्ट्रा टाइम देना चाहिए और मुझे तो बल्कि क्लास से बाहर निकाल दिया, जो लेसन चल रहा है मैं तो उससे भी वंचित रह गया। So it was not a good part of teaching. तो मुझे यहाँ से समझ में आया कि टीचर्स को ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर कभी मैं फ्यूचर में टीचर बना, ऐसा लगा मन में कि अगर कभी बना, वैसे तो दूर दूर तक हैसियत नहीं थी, सोचने में भी नहीं थी कि मैं कभी टीचर बन सकता हूँ, लेकिन फिर भी एक थॉट आया कि अगर बना तो ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं करूँगा जैसा इस टीचर ने किया। बाई चांस की बात है, उसके एक दो दिन बाद ही मैंने टीवी में एक प्रोग्राम देखा, उसमें Guinness Book of World Records के बारे में बता रहे थे। इसकी सही pronunciation रिकॉर्ड नहीं रिकॉर्ड होती है। तो उस प्रोग्राम में एक अमेरिकन टीचर के बारे में बताया जा रहा था जो अपने स्टूडेंट्स को थ्योरी पे ज़्यादा ना जोर दे के बल्कि वो एक्टिंग करके बहुत फनी फेसेस बना के, कभी वो डांस करती थी, कभी वो टेबल पे चढ़ के जंप करती थी, कभी वो मिमिक्री करती थी, इस तरह से वो पढ़ाती थी। और उनके बच्चे बहुत हंसते रहते थे। उनके बच्चे मतलब उनकी जो क्लास में स्टूडेंट्स थे वो बच्चे, तो वो बच्चे बहुत हंसते रहते थे और उनके सब्जेक्ट में इवन वो बच्चे भी बहुत ज़्यादा अच्छा स्कोर करते थे जो बाकी सब्जेक्ट्स में या तो फेल हो जाया करते थे या फिर बहुत कम स्कोर करते थे। इस वजह से उन टीचर का नाम Guinness Book of World Records में दर्ज था और वो प्रोग्राम आया जिसको मैंने देखा। और उस प्रोग्राम को देख के मुझे लगा कि काश यहाँ पे भी कुछ ऐसे टीचर्स होते जो बच्चों को प्यार से पढ़ाते, इतना फनी अंदाज में पढ़ाते, क्योंकि एक लेसन कराना अलग बात है और उस नॉलेज को ट्रांसफ़र करना वो एक अलग बात है। एक अच्छे टीचर स्टूडेंट के लेवल पर आते हैं, स्टूडेंट को अपने लेवल पे एक्सपेक्ट नहीं करते हैं, क्योंकि स्टूडेंट का लेवल नीचे होता है और टीचर का लेवल ऊपर है। Teacher has to come down to the level of the student उसको समझाने के लिए। जैसे हम छोटे बच्चे से बात करते हैं तो हम उसको ये नहीं कहते आपने पानी पीना है, हम उसको उसके लेवल पे बोलते हैं आपने मम्मम पीना है, पानी पीना है, तो हम उसके लेवल पर आते हैं। इसी तरह से टीचिंग, अच्छी टीचिंग ये होती है कि हम स्टूडेंट के लेवल पर आएँ। तो मेरे मन में आया कि काश हमारे यहाँ पे भी कुछ ऐसे टीचर्स होते। खैर समय बीता और जब मैं चौदह पंद्रह साल का था फिर मैंने एक ट्यूशन सेंटर ज्वाइन किया अंग्रेज़ी सीखने के लिए, English Speaking कोर्स के लिए मैंने एक ट्यूशन सेंटर ज्वाइन किया, जहाँ पे मेरी मुलाकात हुई हमारे एक सर से जिनका नाम है नरेश सर। और वो एक ऐसे टीचर मेरे को मिले जिनको देख के मैं बहुत हैरान हो गया कि ऐसे भी टीचर्स होते हैं। वो इतने प्यार से बात करते थे, इतना प्यार करते थे, उनसे जो भी सवाल करे वो बल्कि एनकरेज करते थे कि बेटा आपको जो पूछना पूछो। और जब मैं पूछता था वो बहुत खुश होते थे। जब वो एग्जाम्पल्स देते थे तो मैं वहाँ पे एक्टिंग करता था, वो उसमें भी मेरे को बहुत सराहते थे कि गौरव तो बहुत अच्छी एक्टिंग करता है। फिर जब भी उन्होंने कोई एग्जाम्पल लेना होता था मुझे बुलाते थे कि मेरा गधा कहाँ है, बहुत प्यार से ऐसे बोलते थे वो। तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि ऐसा भी इंसान है धरती पे, सारे टीचर्स एक जैसे नहीं होते। वो बहुत आध्यात्मिक भी थे, उनसे मैंने ना सिर्फ इंग्लिश बट ज़िंदगी के बारे में भी बहुत कुछ उनसे सीखा, बल्कि ये बोलूँगा कि मैंने सब कुछ ही उनसे सीखा। अगर वो ना होते तो शायद आज मैं ना होता।
फिर उसके बाद उनसे मैंने ये चीज़ें सीखी और फिर मेरा इंग्लिश में इंटरेस्ट आने लगा। इस वजह से मेरा इंग्लिश में इंटरेस्ट आने लगा क्योंकि चीज़ें समझ में आने लगी, क्वेश्चंस क्लियर होने लगे क्योंकि वो बहुत प्यार से मुझे सिखाने लगे। फिर करते करते मैंने इंग्लिश में बहुत मेहनत करी। मैं सारी सारी रात डिक्शनरीज पढ़ता रहता था क्योंकि कोई सर्कल नहीं था इंग्लिश का, घर में कुछ ऐसा माहौल नहीं था, तो अपने मन में सोच में मैं इंग्लिश चलाता रहता था। जो गाने सुनता था उनको इंग्लिश में ट्रांसलेट करने की कोशिश करता था। फिर सोचता था कि कौन से वर्ड की इंग्लिश मुझे नहीं आती वो मैं सर से पूछता था या फिर मैं डिक्शनरी से देखता था। फिर जब मैं सत्रह अठारह साल का हुआ तो मुझे इंडिपेंडेंट होना था, मुझे पैसा कमाना था, क्योंकि इंग्लिश में मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत करी हुई थी, मेरे स्किल्स बहुत अच्छे थे, नॉलेज बहुत अच्छी थी, इवन बहुत ज़्यादा हाईली क्वालिफाइड लोग भी मेरे स्टूडेंट्स रहे। और फिर जब मैंने सोचा कि मुझे पढ़ाना है तो फिर मैंने पैसा कमाने के लिए इंग्लिश पढ़ाना शुरू किया। और उस टाइम मेरे मन में आया कि मुझे कैसा टीचर होना चाहिए, तो मैंने दो कैरेक्टर्स को मिक्स किया। एक वो अमेरिकन टीचर जिनका मैंने Guinness Book of World Records के प्रोग्राम में देखा था, उनकी एक्टिंग, उनका ढंग, जो भी वो एक्टिंग करती थी या जितना फनी थी, और फिर नरेश सर का प्यार मोहब्बत वाला तरीका, इन दोनों को मैंने मिक्स करके अपना पढ़ाना शुरू किया, जिसकी वजह से मुझे बहुत लोगों ने अप्रिशिएट किया और मेरे पास दूर दूर से लोग आने लगे। और मैं इतना ऑक्यूपाइड हो गया कि मैंने काफ़ी सालों बहुत लोगों को ट्रेनिंग दी। इन सभी सालों में मैंने इतने सारे लोगों को ट्रेनिंग दी और उनमें कुछ मुझे कॉमन क्वेश्चंस आए जो मैं अब आपसे साथ शेयर करूंगा ताकि उनसे शायद आपको भी कुछ सीखने में हेल्प मिले। बहुत सारे लोगों ने ये डिस्कस किया कि जब भी वो इंग्लिश बोलते हैं उनको हेजिटेशन होती है। इनफैक्ट उन्होंने ये भी कहा कि हमने कॉपीज़ भर ली, बहुत सारी vocabulary इकट्ठी कर ली, बहुत सारी हमने ग्रामर स्किल्स अपने क्लियर कर ली, लेकिन फिर भी बोलने के टाइम उनको हेजिटेशन होती है। तो इस हेजिटेशन को रिमूव कैसे किया जाए, तो इसके ऊपर जो मैं उनको राय देता हूँ, जो मैं उनको एडवाइस करता हूँ, वो ये है कि सबसे पहली चीज़ हमें पेशेंस रखना है। मैं अक्सर बोलता हूँ कि a seed becomes a tree one day but not in one day. एक बीज एक बड़ा पेड़ बन जाता है एक दिन, लेकिन एक दिन में नहीं। हमें पेशेंस रखना चाहिए। पेशेंस हर चीज़ के अंदर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक संत ने इसके ऊपर एक छोटा सा जोक सुनाया कि एक बंदा प्रे कर रहा था और वो कहता है कि I want patience and right now. So patience मांग रहा है लेकिन उसके लिए भी पेशेंस नहीं है। तो सबसे पहली चीज़ पेशेंस। हर चीज़ का एक सिस्टम है, स्टेप बाय स्टेप हमें आगे बढ़ना है। दूसरी चीज़, हमारे टारगेट्स बहुत छोटे होने चाहिए। हम लोग सोचते हैं जनरली मोटिवेशनल स्पीकिंग में कि टारगेट बड़ा बनाओ, कुछ बड़ा सोचो, बट मेरी मोटिवेशनल स्पीकिंग हमेशा रैशनल रही है, रैशनल और प्रैक्टिकल यानी लॉजिकल। रैशनल का मतलब होता है लॉजिकल यानी तुक। तो तुक वाली बात यह है कि हमारे अगर टारगेट्स छोटे होंगे तो हम उनको ईजिली अचीव कर पाएंगे। अगर हम उनको अचीव कर पाएंगे तो गिल्ट पैदा नहीं होगा कि मैं नहीं कर सकता, नेगेटिविटी नहीं आएगी। फिर नेक्स्ट टाइम हम धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप उन टारगेट्स को बढ़ा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आज आपने एक शब्द सीखा, फॉर एग्जाम्पल वॉन आउट, वॉर्न आउट आज आपने एक शब्द सीखा जिसका मतलब है बहुत ज़्यादा थके होना। तो ऐसा नहीं है कि आज से आप सोचे कि मैं कंप्लीटली इंग्लिश में बात करूंगा। आज सिर्फ एक छोटा सा टारगेट बनाएं कि मैं ये शब्द को ही इंग्लिश में यूज़ करूंगा, बाकी सब मैं हिंदी में बोलूंगा। तो आप बोल सकते हैं कि मैं आज वॉर्न आउट हूँ। किसी ने घर पे बोला भाई वो सामान जाके ले आओ, बोलो नहीं भाई मैं वॉर्न आउट हूँ, थोड़ी देर बाद मैं आराम करके फिर जाऊँगा क्योंकि अभी मैं वॉर्न आउट हूँ। तो वॉर्न आउट इस तरह से हम vocabulary को यूज़ कर सकते हैं, धीरे धीरे अपने टारगेट्स को बढ़ा सकते हैं। फिर हम आते हैं सेंटेंसेस पे। जब आपको लगे कि आपकी ग्रामर अच्छी हो चुकी है, आपके पास vocabulary पर्याप्त मात्रा में है, फिर हम बढ़ सकते हैं अपने ग्रामर की तरफ। फिर हम टारगेट बनाएं कि रोज मुझे सिर्फ एक सेंटेंस इंग्लिश का बोलना है, that sentence has to be planned. आप प्लान करें कि उसमें कौन सा ग्रामर स्किल लगना है, उसकी सही pronunciation क्या है, सही मूवमेंट क्या है उसको बोलने की। फिर आप बोल सकते हैं कि I am worn out today. इस तरह से अगर आपने पूरे दिन में सिर्फ एक सेंटेंस का टारगेट बनाया, so it's not a hard nut to crack, ये कोई बहुत मुश्किल कार्य नहीं है, ये बहुत आराम आराम से हो सकता है। जब आप इस टारगेट को अचीव कर लेंगे, आप अपने आप जोश से भर जाएंगे कि yes I can do it और ये बहुत आसान है। अगले दिन दो सेंटेंसेस का टारगेट बनाएं, फिर तीन सेंटेंसेस का, धीरे धीरे करके आपकी अपने आप गिनती हट जाएगी और आप कंप्लीटली इंग्लिश बोलने लग जाएंगे और वो भी विदाउट हेजिटेशन बोलने लग जाएंगे। सबसे बेस्ट एक्सरसाइज इंग्लिश को बोलने की, माइंड में इंग्लिश में सोचना। अगर आप सारा दिन आपने जो किया, रात को आप सोने से पहले ये सोचने लग जाए कि आज मैंने सारा दिन क्या किया, उसको अगर आप इंग्लिश में ट्रांसलेट करें तो धीरे धीरे आप देखेंगे आप सपने में भी इंग्लिश बोल रहे हैं, क्योंकि जैसी सोच वैसा सब दिमाग में चलेगा। तो अगर आप सपने में भी इंग्लिश बोलेंगे, आपको अगले दिन उठ के बहुत अच्छा लगेगा कि आज मैंने सपने में इंग्लिश बोली, so that will automatically come out of your mouth. So सबसे पहली चीज़ पेशेंस रखें, दूसरी चीज़ स्मॉल टारगेट्स रखें, तीसरी चीज़ और इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान में इंग्लिश रखें। आप सोचें, जो भी आप सोच रहे हैं उस सेंटेंस को देखें, उसमें कौन सा ग्रामर लेसन लगना है, कौन सा अप्रोप्रिएट vocabulary पॉइंट लगना है, उसको लगाएं एंड then gradually आप अपने टारगेट की तरफ बढ़ सकते हैं और ज़रूर उसको अचीव कर सकते हैं। एक और सवाल जो मुझे बहुत सारे स्टूडेंट्स ने पूछा कि उनको स्पेलिंग में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, तो अब मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताऊंगा स्पेलिंग के लिए जिसको करने के बाद, जिसको फॉलो करने के बाद आपको स्पेलिंग आसान लगने लगेंगे। कोई भी चीज़ मुश्किल होती है ज़िंदगी में, अगर हम उसके हिस्से कर दें तो वो चीज़ बहुत आसान हो जाती है। जैसे मान लीजिए कोई बहुत बड़ा डॉन है, मतलब जैसे बोले तो खुजली भाई, सारा अक्खा मुंबई जो है ना खुजली भाई से डरता है। तो अगर खुजली भाई का एक हाथ काट दिया जाए तो कुछ लोग कम डरने लगेंगे, फिर उसकी एक पैर भी काट दिया जाए और कम लोग डरने लगेंगे। अगर उसके सारे हिस्से कर दिए जाए तो उससे कोई भी नहीं डरेगा, बच्चे भी उसको पत्थर मार के जाएंगे। इसी तरह से अगर इंग्लिश का कोई शब्द हमें मुश्किल लगता है तो अगर हम उसके टुकड़े कर दें और फिर उसको इंडिविजुअली लॉजिक के साथ समझें तो वही शब्द हमें बहुत आसान लगेगा। जैसे एक बहुत नॉर्मल वर्ड है डिसीज, डिसीज यानी बीमारी। अब लोगों को इसमें कंफ्यूजन रहती है कि आई कहाँ पे आना है, ई ए है या आई ई है या कैसे है। तो अगर हम इस शब्द के दो हिस्से कर दें, डिस and then ease. अब हम इसको इंडिविजुअली समझते हैं कि डिस और ईज का क्या मतलब है। डिस का मतलब होता है नहीं, यानी कि नेगेटिव, यानी कि नॉट। जैसे लाइक का अपोजिट होता है डिसलाइक, ना पसंद करना। लाइक मतलब पसंद करना, डिसलाइक मतलब ना पसंद करना। और ईज का मतलब है आराम, सुख, चैन। तभी जो चीज़ बहुत आराम से हो जाए हम उसको कहते हैं कि ईज वाली है, यानी ईजी है। तो डिस ईज यानी कि वो जिसमें आराम नहीं है, यानी बीमारी। अब बीमारी में हम आराम में तो होते नहीं, हम कभी ये नहीं कहते यार मैं बीमार हूँ बड़ा मज़ा आ रहा है, ऐसा तो नहीं कहते। हम तो कहते हैं यार मैं बीमार हूँ भाई, मेरे बस की नहीं है, मेरा हालत ख़राब है। तो उसमें ईज नहीं होता, यानी आराम नहीं होता। सो डिस ईज। तो इस तरह के लॉजिक्स को फॉलो करके हम अपने स्पेलिंग्स भी बहुत अच्छे कर सकते हैं। अब हम समझते हैं कि बेहतर इंग्लिश, अच्छी इंग्लिश किसको बोलते हैं, अच्छी इंग्लिश की डेफिनेशन क्या है। तो मेरे हिसाब से अच्छी इंग्लिश के कुछ दो चार पॉइंट्स है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। सबसे पहला पॉइंट है हमारी pronunciation ठीक होनी चाहिए। pronunciation बहुत मैटर करती है, क्योंकि कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिनके अंदर थोड़ा सा हल्का सा फर्क होता है pronunciation का, और उस वजह से इसका मीनिंग बिल्कुल बदल जाता है। फॉर एग्जाम्पल एक वर्ड है इंपॉर्टेंट। इंपॉर्टेंट का मतलब होता है महत्वपूर्ण, यानी बहुत ज़रूरी। अगर हमने किसी को कहना है कि आप बहुत इंपॉर्टेंट हैं तो you are important. इसी से सिमिलर थोड़ा बहुत हल्का फुल्का डिफरेंस है pronunciation में। एक और वर्ड है इंपोर्टेंट। इंपोर्टेंट का मतलब होता है शक्तिहीन, जिसमें शक्ति नहीं है। अगर किसी की pronunciation ठीक नहीं है और उसने अपने पार्टनर को कहना है कि आप बहुत इंपॉर्टेंट हैं, आप बहुत महत्वपूर्ण हैं, लेकिन pronunciation गलत होने की वजह से अगर वो बोलते हैं आप इंपोर्टेंट हैं, तो भैया मीनिंग बदल जाएगा। तारीफ की बजाय बुराई हो जाएगी, प्यार की बजाय कलेश हो जाएगा, पैचअप की बजाय डिवोर्स हो जाएगा। तो इसको भी डाइवोर्स नहीं, इसकी सही pronunciation डिवोर्स होती है। तो इसीलिए pronunciation पे बहुत ज़्यादा जोर मैं देता हूँ कि सही pronunciation का होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इसमें एक छोटी सी बात और है, एक ट्रेनर कहता है मैं इतने सालों से पढ़ा रहा हूँ, इस वर्ड की pronunciation ये है। दूसरा कहता है नहीं नहीं वो तो गलत है, मैं तो इतने सालों से पढ़ा रहा हूँ, इसकी pronunciation ये है। तो हम कहाँ पर जाएं, हम किसकी सुने एज अ स्टूडेंट? तो स्टूडेंट को फॉलो करना चाहिए ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस डिक्शनरी, जो सबसे ज़्यादा मोस्ट ऑथेंटिक है। अगर आपको कभी भी डाउट हो तो you can consult with Oxford University Press Dictionary, वहां से ही सारे वर्ड्स बनते हैं जो सभी लोग फॉलो करते हैं। सो pronunciation का ठीक होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दूसरा पॉइंट है करेक्ट यूज ऑफ ग्रामर। हमें ग्रामर की बहुत अच्छी नॉलेज होनी चाहिए ताकि जो हम बोलना चाहे उसको हम वही एक्सप्रेस करें जो हमारी एक्चुअल फील है। ऐसा नहीं कि हम कम नॉलेज की वजह से बस किसी सब्स्टिट्यूट में हम बात कर रहे हैं, फिर हो सकता है मिसकम्युनिकेशन। और इसकी pronunciation कम्युनिकेशन होती है, लोग इसे कम्युनिकेशन बोलते हैं। इसकी सही pronunciation come uni, communication. So the correct pronunciation is communication. So miscommunication ना हो जाए, इस वजह से हमारी करेक्ट यूज ऑफ ग्रामर होना चाहिए, appropriate use of vocabulary and correct use of grammar. जैसे मान लीजिए कि आज मेरी तबीयत खराब है और फिर भी मुझे क्लासेस लेनी पड़ रही हैं, मेरी तबीयत खराब में भी मुझे बोलना पड़ रहा है, पढ़ाना पड़ रहा है, और मेरी वाइफ है, उसने मुझे कहा कि अरे तुम क्यों पढ़ा रहे हो, तुम्हारी तो तबीयत खराब है। मैंने कहा भैया पैसा कमाना और शादीशुदा हो, बीवी के खर्चे पूरे कर रहे हैं, तो उसके लिए मुझे पढ़ाना पढ़ रहा है, मुझे बोलना पड़ रहा है। अब जनरली जिन लोगों ने एनवायरनमेंट से सीखा होता है वो सीधा बोल देते हैं I have to teach, but यहाँ पे हमें ये ध्यान रखना है कि ये मजबूरी भी है और कंटिन्यूएशन की सेंस है। पढ़ाना पढ़, पढ़ मतलब मजबूरी और रहा है। सो, यहाँ पे मोस्ट अप्रोप्रिएट ग्रामर पॉइंट है I am having to teach. तो इसलिए हमें जब एक्सप्रेशन देना है तो एग्जैक्ट होना चाहिए, कोई सब्सटीट्यूट्स को यूज नहीं करना चाहिए जिससे मिसकम्युनिकेशन हो सकता है। और फिर नेक्स्ट पॉइंट है पर्याप्त मात्रा में vocabulary. हमें जिस बारे में बात करनी है उसके लिए अप्रोप्रिएट वर्ड हमारे पास होना चाहिए। अब जैसे चोरी करने की अंग्रेजी अगर आप किसी से पूछेंगे तो जनरली लोग बोलते हैं स्टील, लेकिन चोरी भी अलग अलग प्रकार की होती है। अगर कोई छोटी मोटी चीज़ चुरा ली उसके लिए पिंच लगता है, और पिंच का मतलब गिरफ्तार करना भी होता है कि चोर चोरी करता है और पुलिस उसे गिरफ्तार करती है। A thief pinches and police pinch him. तो एक वर्ड के दो मीनिंग है, तो हमें ये दोनों मीनिंग पता होने चाहिए। अगर हम अपने ऑफिस प्लेस से यानी ऑफिशियल प्लेस से जहाँ पे हम काम कर रहे हैं कुछ स्टेशनरी चुरा लें, पेन चुरा लें, कुछ लोग होते हैं जो ऑफिस से अपने पेन्स घर पे ले आते हैं, उसके लिए वर्ड लगता है पिल्फर। और अगर हम टैक्स की चोरी करते हैं उसके लिए लगता है इवेड। अगर हम फंड्स में से कुछ चोरी कर ले, जैसे मिनिस्टर्स लोग हमारे देश के जानते हैं, तो वो अगर उस फंड्स में से अपने पर्सनल यूज़ के लिए कुछ कर ले उसको बोलते हैं अप्रोप्रिएट। और अगर एक प्रोफेशनल चोर चोरी कर रहा है तो उसके लिए लगता है थीव। तो एक ही वर्ड है चोरी करना, लेकिन अलग अलग प्रकार की चोरी और अलग अलग प्रकार के शब्द। तो हमारे पास vocabulary हर एक चीज़ के लिए एक सूटेबल और एग्जैक्ट वर्ड होना चाहिए। अब नेक्स्ट पॉइंट है स्पीड। जनरली लोग सोचते हैं कि अंग्रेजी अच्छी का मतलब है कि अच्छी स्पीड, तेज बोलो, लेकिन स्पीड किसी भाषा पे नहीं, हमारे गले की बनावट पे और जहाँ पे हम पले बड़े उस पर निर्भर करती है। जनरली क्या होता है, लोग जैसे इंग्लिश बोलेंगे और फटाक से एकदम से स्पीड पे आ जाएंगे, तो that's not a good idea, वो ठीक बात नहीं है। जो भी हमारी नेचुरल स्पीड है, जो भी हमारी पर्सनल लाइफ की स्पीड है, हमें उसी में रह के अपने ठीक ग्रामर और सही वर्ड का यूज़ करना चाहिए। अब लास्ट और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट, जो कि मेरे हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे ही अंग्रेजी की बात आती है लोग पता नहीं क्यों देसी अंग्रेज बन जाते हैं। हमारे यहाँ पे अंग्रेज कम है और देसी अंग्रेज ज़्यादा है। अब जैसे दोस्त को बोलेंगे यार आ जाए भाई, लेट हो रहे हैं यार, we are getting late man, तो एकदम से इंग्लिश में आते ही पता नहीं ओवर एक्टिंग क्यों होती है। एक बारी मेरा दोस्त ट्रांजैक्शन करके आया ए टी एम से और जैसी गाड़ी में बैठा उसने मुझे बोला कि वहां पे स्क्रीन पे एक ऑफर था, they are giving free V I P bag. तो मैंने कहा ये बैग क्या होता है, नॉर्मल बोल बैग। कहता है यार तूने तो मजा ही खराब कर दिया। तो इसका मतलब ये है कि हम लोग सोचते हैं कि इंग्लिश मतलब ओवर एक्टिंग। ओवर एक्टिंग बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। जो आपकी नेचुरल लैंग्वेज है आप उसी में रह के अंग्रेजी बोलें, आपकी pronunciation ठीक हो, आपका ग्रामर पॉइंट ठीक हो, आपकी स्पीड नॉर्मल हो और अच्छी मोस्ट अप्रोप्रिएट लैंग्वेज बोले। इससे आपको खुद भी कॉन्फिडेंस आएगा और आपकी अंग्रेजी बेहतर और बेहतर और आसान बनेगी। और अगर कभी आपको लाइफ में मन में ख्याल आए कि अंग्रेजी आप नहीं बोल सकते हैं, आपके बस की नहीं है, तो सिर्फ एक काम करिएगा, मेरी शक्ल देख लीजिएगा और ये सोचिएगा कि अगर ये आदमी सीख सकता है तो दुनिया का कोई भी आदमी सीख सकता है। अगर आप बोल सकते हैं तो आप अंग्रेजी भी बोल सकते हैं। Thank you very much.
ये कहानी तो हमने सुन ली और अब हमने ये भी डिसाइड कर लिया कि हम एक कदम लेंगे अपनी पर्सनल ग्रोथ की तरफ josh skills के साथ। पर josh skills app actually चलती कैसे है, इसके अंदर क्या है, चलो एक मिनट में जल्दी से ये देखते हैं। सबसे पहले नीचे दी गई पिन्ड कमेंट की लिंक पर क्लिक करें और इससे josh skills app download करें। डाउनलोड करने के बाद हम इस लैंडिंग पेज पर लैंड होंगे। यहाँ पर अपनी बेसिक इन्फॉर्मेशन भरें। इसके बाद आप josh skills app के इंग्लिश के साथ साथ सारे कोर्सेज एक साथ देख सकते हैं, from personality development, personal finance to business, सारे कोर्सेज। पर चलिए पहले इंग्लिश कोर्स एक्सप्लोर करते हैं। इंग्लिश कोर्स के अंदर हमें basic grammar, vocabulary, reading, writing ये सब की थ्योरी तो मिलती ही है। ये प्री रिकॉर्डेड लेक्चर्स होते हैं तो आप अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से इन्हें कभी भी देख सकते हैं। इसके बाद आता है मोस्ट ऑफ the students का favourite feature, which is practice with partner feature. यहाँ पर हम एक्चुअली अपने ही जैसे जोश स्टूडेंट्स के साथ इंग्लिश बोलने की प्रैक्टिस कर सकते हैं, क्योंकि सामने वाला भी आप ही की तरह एक इंग्लिश लर्नर है, तो कोई आपका मजाक नहीं उड़ाएगा। और वो माहौल जो हमें अपने गांव, शहर, स्कूल, कॉलेज में नहीं मिल पाया, वो इस फीचर के थ्रू हमें मिल रहा है। नीचे दी हुई लिंक पर क्लिक करें, ऐप डाउनलोड करें और आज ही से सीखना शुरू करें।